असलाव आलेकूम, आज मैं आपके साथ मतंजन की रासीपी शेयर करने जा रही हूँ, ये रासीपी जितनी हुपसूरत दिखने में होती है, उतनी खाने में भी डिलीसियस होती है, ये बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही जटपट से बनने वाली रासीपी है, तो चलिए बिना टाइम बेश्ट किये हुए हम इसको बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले यहाँ पर मैंने 300 ग्राम राइस को लेके उसको बाइल होने के लिए रख दिया है तो राइस को हमें 100 परसंट तक कुप कर लेना है अगर हम राइस को थोड़ा कच्चा रखेंगे तो जब चीनी के साथ मिक्स होगा तो थोड़ा सा हाड हो जाएगा इसलिए हमें राइस को 100 परसंट तक कुप करना है अभी हमारे राइस 100 परसंट तक कुप हुए है और नहीं इनको इस तरीके से हाथ से तोड़कर देख लेंगे राइस हमारा पक चुगा है और अब हम इसे पानी से बाहर कर लेंगे डेर कर देंगे पानी को 300 ग्राम लिया है आपर मैंने सूगर 1 टेबल स्पून ग्रीन टूटी फुरूटी 1 टेबल स्पून राइट टूटी फुरूटी 6 से 7 ग्लैच चरीज और जो राइस पकाए थे उनमें मैंने औरेंज फूट कलर और ग्रेन फूट कलर दोनों मैं मिक्स कर लिया है और ड्राइफ फूट में लेंगे हम यहाँ पर 12 काजू 15 किस्मिस 15 पिस्ताचियो और 12 लेंगे अलमंड फ्राइंग के लिए लेंगे यहाँ पर गी मैं तेसी गी का इस्तमाल कर रही हूँ और पास से इच्छे ग्रीन काड माम और पास से इच्छे कलॉब यहाँ पर योज करूंगी मैं अभी गी को मैंने गरम करने के लिए रख दिया है अब घी गरम हो गया है उसमें डाल देंगे हम कलॉब और काडमॉम इनको थोड़ा सा क्रेकल होने देंगे और उसके बाद इस पर लगा देंगे राइस के लेयर पहले हम राइस के लेयर लगाएंगे उसके बाद इस पर हम सकर के लेयर लगाएंगे अब इस पर फिर से राइस की लेयर लगा देंगे अब राइस को अच्छे से फैला देंगे इस पर और उसके बाद जो बची हुई हमारी और सकर है उसकी लेयर लगा देंगे इस पर और अभी इनको 2-3 मथपक्णने देते हैं अभी देख सकते हैं आप पानी रिलीज हो गया है बहु सारा तो आभी इसको हम ढ्राइ कर लेंगे तो पानी को हमने ढ्राइ कर लिया है उसके बाद हम डाल देंगे इसमें dry fruits जो हमने लिये थे और डाल देंगे red tutti-fruity और grain tutti-fruity इन से इसमें texture भी अच्छा आएगा इसका taste भी बढ़ जाएगा और दिखने में भी यह खुब सूरत लगेगा मिक्स कर देंगे इनको अच्छे से और अब एक जगे डाल देंगे हम green rice और एक जगे डाल देंगे orange हमें इनको ज्यादा फैला ना नहीं है वाना इनका color mix हो जाएंगे बस इसी तरीके से इनको छोड़ देना है और एक lid से ढख देना इनको अभी हम इनको 8 से 10 मिनट दम पर पकने देंगे और उसके बाद देखते हैं अब इनको 8 से 10 मिनट दम पर पकते हुए हो गया है देख सकते हैं तो यह मतंजन हमारा बनकर एकदम तयार हो चुका है अब हम इसे serve कर लेंगे यह मतंजन बनकर हमारा तयार हो चुका है और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो के नीचे जो रैड बटन है सब्सक्राइब कर उसको प्रेस कीजिए और बैल आइकन को भी दबाए ताकि जो भी में वीडियो डालूंगे उसकी अप्टेट आपको मिलती रहे थैंक्स पॉर वाचिंग